उसमें और कई सारी चीज़े हैं तो देखते हैं नेक्स्ट कौन सी चीज़ है तो यह है अल्टिमेक्स कंपनी का एक बैकपैक यह बैकपैक फूली वाटर रजिस्टेंट है अंदर की तरब से पैड़ेड आपको कंपार्टमेंट्स मिलते हैं यह सारे वेल्क्रो वाले कंपार्टमेंट्स हैं आप इन्हें अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो इसके साथ साथ और एक छोटा सा पाउच मिले जाता है यह पाउच भी वाटर रेजिस्टेंट है इस पाउच के अंदर आप अपना कैमेरा और एक लेंज केरी कर सकते हो काफी अच्छा मट्रियल है पाउच का इसे भी साइड में रख देते हैं और देखते हैं और क्या-क्या चीज़े हैं अगर आप काउंट कर रहे हो तो यह बंदल की तीसरी आइटम है यह है कैनन का 55-250 mm STM लेंस इस लेंस को भी ओपन कर लेते हैं काफी अच्छी पैकेजिंग में यह लेंस आता है कवर में से बाहर निकल लेते हैं लेंस को इस लेंस को मैंने वेरिफाइक कर लिया है और यह ओरिजनल कैनन लेंस है लेंस को बाजू में रख देते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कौन सी चीज़ है सो नेक्स्ट है वीवीटार का 500 mm का लेंस यह लेंस आता है के एफ एट एपेचर के साथ एफ एट से लेके एफ थर्टी टू तक का इसमें आपको एपेचर मिलता है एफ एट होने की वज़ा से आप इससे मून वगेरा की अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हो कुछ इस तरह के कवर में आता है यह वीवीटार सीरीज वन लेंस है तो काफी अच्छे पैकेजिंग में आता है इसके साथ साथ एक यूजर गाइड और कुछ वारेंटी के पेपर मिलता है तो बॉक्स के अंदर और कोई चीज नहीं है इस लेंस को माउंट करने के लिए आपको टी माउंट रिंग की ज़रूरत पड़ेगी उसके बगेर आप इस लेंस को अपने DSLR पर माउंट नहीं कर सकोगे इस तरह से पाउच से लेंस को निकाल लेते हैं बहुत अच्छी को लेडी का पाउच है और यह रहा हमारा वीविटर का सीरीज 1-500 mm लेंस आप देख सकते हो लेंस पे जितने भी नंबल्स लिखे गए हैं फोकल लेंस के और एपेचर के वह सारे आप इसली पर सकते हो पूरी मैटल कंस्रक्शन में यह आता है लेंस इसके साथ एक रोटेटेबल स्टेंड आता है इस टेंड को आप डाइरेकली अपने ट्राइपोड पर माउंट कर सकते हो लेंस की लेंस और वीट थोड़ा जादा है हमारे नॉर्मल लेंस से इस लेंस को आप डाइरेकली अपने ट्राइपोड पर माउंट करोगे तो जाद एक नेक्स्ट चीज़ जो वह एक स्टाटर किट स्टार्टर किट में में मिल जाता है कुछ एरबडमिल जाता और एक छोटा सा ट्राइपोड मिल जाता है और कुछ फ्लोट्स मिल जाते हैं उसकी मदद सेbones क्लीन कर सकते हो आपना घसल्र क्लीन कर सकते हो तो ओवरॉल काफी अच्छा कीट मिल रहा है साथ में इस कीट में से पाउच को बाहर निकाल लेते हैं और इसे भी साइड में रख देते हैं अब देखते हैं नेक्स्ट जो चीज है यह है हमारे फिल्टर किट्स कांडर और कंपनी के प्रो मिसलिग और दी सिरीज फिल्टर किट्स में यह इस तरह के पाउच में अंदर अलग अलग वेल्टो वाला ला यह जो वह बहुत अच्छा कि कि वेकुल वाले इस पाऊच में तीन कंपार्टमेंट है जिसमें तीन अलग-अलग लेंस आतें अलग-अलग फिल्टर आते यह सारे फिल्टर आपका जो में लेंड्ज से उसके आगे की तरफ लगते हैं कि अगर आपको creative photos कीचना चाते हो तो आपको लेंस filter use करना जरूरी है आप फिल्टर यूज़ करके बहुत creative photos कीच सकते हैं तो इसे भी साइड पे रख देते हैं इसके हमें 2 पैक मिल जाते है यानीकि टोटल छे filter मिल जाते हैं और दिखते हैं और क्या का चीज़ है नेक्स्ट जो है वो है एक क्लोज अप किट सो इस क्लोज अप किट में भी हमें चार अलग-अलग लेंच मिल जाते है इसे भी ओपन कर लेते हैं सो यह भी एक पाउच के साथ आते हैं चार अलग-अलग कंपार्टमेंट है चार अलग-अलग तरह के लेंच मिलते हैं यह भी आपके में लेंच के आगे लगते हैं कुछ क्रियेटिव शॉट्स के लिए आप इन्हें यूज कर सकते हैं इसे भी साइड पर रख देते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कौन सी चीज है नेक्स्ट है एक लेंज यह है कैनन का 1855 mm STM लेंज यह लेंज ज्यादा तर किट लेंज के नाम से पॉप्यूलर है अगर आप कोई भी DSLR पर्चेस करते हो तो मोस्टली आपको यह लेंज DSLR के साथ मिलता है यह STM लेंज है तो आपको वीडियो शूटिंग में काफी स्मूथ फोकस मिलेगा तो इसे भी साइड पर रख देते हैं बाकी की चीजे भी साइड पर रख देते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कौन सी चीज है तो नेक्स्ट जो चीज है वो है एक लैंस हूड यह रबर लैंस हूड है इसे आप अपने 1855 या फिर 250 mm वाले लैंस पर लगा सकते हो जो नेक्स्ट जो चीज है वो है एक और एक पाउच है और इस पाउच में कुछ चीजे है इन सारी चीजों को निकाल के देख लेते क्या क्या चीजे मिल रही है इसे ओपन कर लेते हैं इस पाउच में हमें मिलता है सेंडिस्क अल्ट्रा एक 64GB का मेमरी कार्ड जो के एक हाई स्पीड मेमरी कार्ड है उसके अलावा हमें मिलता है एक कार्ड रीडर इस कार्ड रीडर की मदद है आप अपने SD कार्ड के सारे फोटोज और कॉंटेंट पीसी या लेप्टॉप में देख सकते हो इसके अलावा मिलता है एक आया रेमोट कंट्रोल इन सारी चीज़ों को भी साइड पर रख देते हैं और एक चीज है वो है हैंड ग्रिप कमांडर ब्रैंड की हैंड ग्रिप मिलती है इसे आप डाइरेक्ली अपने DSLR के नीचे जो ट्राइपोड के लिए माउंट होता है उसमें आप लगा सकते हो सो काफी अच्छी कॉलेटी की हैंड ग्रिप भी मिलती है अब देखते हैं नेक्स्ट कौन सी चीज़ है यह है एक और लैंस हूड यह प्लास्टिक लैंस हूड है और यह परस्नली मेरा फेवरेट लैंस हूड है यह लैंस हूड फ्लावर शेप में आता है दिखने में भी लैंस के ऊपर काफी अच्छा दिखता है प्लास्टिक की कॉलिटी काफी अच्छी है इस लैंस हूड को भी साइड पर रख देते हैं सो यह जह 0.43 एक्स वाइड एंगल लैंस यह भी कमांडर कंपनी का प्रो एचडी सीरीज का लैंस है इसे भी अन्बॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है सो कुछ इस तरह से हमने इसे उपन कर लिया अंदर एक पाउच आता है मुस्टली सारे जो भी लैंस है वो एक पाउच के साथ आते है जितने भी extra lenses है वो एक pouch के साथ है so carry करने में काफी आसान हो जाएगा pouch के अंदर एक plastic bag में है plastic bag को निकाल लेते हैं ये lens पूरा metal body में है और इसके जो covers है वो plastic के है so build quality काफी अच्छी है ये जो lens है वो भी आपके main lens के आगे लगता है so इसे भी side में रख देते है अब जो next चीज है वो है 2.2x telephoto lens ये भी commander pro HD series का lens है इसे भी unbox कर लेते हैं ये भी एक pouch के साथ आता है इस लेंस से आपकी zoom range डबल हो जाएगी ये lens जूम रेंज डबल करने के लिए यूज होता है अब next चीज है Ultimax का एक automatic flash with LED video light इसे भी unbox कर लेते हैं काफी अच्छी packaging में आता है ये flash इसे cover से बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं किस तरह की build quality है इस flash की flash के पीछे के तरह कुछ instruction दिये गया है चार डबल है बैटरी यूज होती है इस flash को चलाने के लिए ये flash आपके DSLR के hot shoe में directly fit हो जाता है इसे भी side में रख देते हो और लास्ट चीज देख लेते हैं हमारे बंडल की इसे एक 50 इंच का tripod काफी lightweight tripod है इसे आप अपने साथ carry कर सकते हो आप अपनी बैग में भी इसे रखके carry कर सकते हो ये था unboxing ौर around 25 चीज हो जाती है ।